नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि yatra एप्लीकेशन से ट्रेन टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि yatra एप्लीकेशन से ट्रेन टिकट कैसे बुक कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको yatra एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने yatra एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको yatra एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर yatra एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गई जहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप yatra एप्लीकेशन से ट्रेन टिकट बुक करना चाहते हैं तो गई जहां पर आपको ऊपर की और ट्रेन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ट्रेन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको जर्नी स्टेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप कहां से कहां तक टिकट बुक करना चाहते हैं वहां के लोकेशन को यहां पर आपको टाइप करना है, वहां के स्टेशन को यहां पर आपको टाइप करना है। तो गई जहां पर मैंने जर्नी स्टेशन को पहले से ही फिल करके रखा है। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको जर्नी डेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप किस डेट पर जर्नी करना चाहते हैं उस डेट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैंने डेट को सेलेक्ट कर लिया है। डेट को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको क्लास का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लास को सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैंने स्लीपर क्लास को सेलेक्ट किया है। तो गई जहाँ पर आपको अलग अलग क्लास शो कर रही है। तो गई जहाँ पर मैंने स्लीपर क्लास को सेलेक्ट किया। इसके बाद गई जहाँ पर आपको फाइंड ट्रेन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फाइंड ट्रेन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको अहमदाबाद एक्सप्रेस देखने को मिल जाती है। तो गई जहां पर मैं अहमदाबाद एक्सप्रेस में ट्रेन टिकट बुक करना चाहता हूं तो गई जहां पर मैं इस ट्रेन को सेलेक्ट करता हूं। इस ट्रेन को सेलेक्ट करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको अवेलेबल टिकट देखने को मिल जाते हैं। तो गई जहां पर मैं अवेलेबल टिकट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। अवेलेबल टिकट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रैवलर की डिटेल को यहाँ पर आपको फिल करना है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टाइटल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। टाइटल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर मैं मिस्टर को सिलेक्ट करता हूँ और गई जहाँ पर आपको फुल नेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको फुल नेम को टाइप करना है। तो गई जहाँ पर मैंने फुल नेम को टाइप कर लिया। इसके बाद गई जहाँ पर आपको एज को सिलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं एज को सिलेक्ट करता हूँ। एज को सिलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको बर्थ प्रेफरेंस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर मैं साइड लोअर को सेलेक्ट करता हूँ। इसके बाद गई जहाँ पर आपको एड्रेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर मैं एड्रेस को फिल करता हूँ। एड्रेस को फिल करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एड्रेस को फिल कर लिया। इसके बाद गई जहाँ पर आपको कॉलोनी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको कॉलोनी को सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं कॉलोनी को सेलेक्ट करता हूँ। कॉलोनी को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको पिन कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
तो गाइस यहाँ पर मैंने पिन कोड को सेलेक्ट कर लिया। पिन कोड को सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेट और सिटी ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ईमेल आईडी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको I R C T C user I D का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको I R C T C user I D को फिल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने पहले से ही फिल करके रखा है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बोर्डिंग स्टेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप बोर्डिंग स्टेशन को चेंज करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रिजर्वेशन चॉइस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और गाइस यहाँ पर आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बुकिंग डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टिकट की बुकिंग डिटेल को चेक करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रैवलर की डिटेल भी शो कर रही है। तो गाइस यहाँ पर आपको चेक करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट भी देखने को मिल जाता है। टिकट का टोटल अमाउंट देखने को मिल जाता है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप किस ऑप्शन के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं वो सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको शो कर रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको गूगल पे का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यूपीआई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डेबिट क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, नेट बैंकिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ईएमआई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वॉलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर मैं इंटर या यूपीआई आईडी को सेलेक्ट करता हूँ। यूपीआई आईडी को सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी को टाइप करना है। यूपीआई आईडी को टाइप करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको पे के ऑप्शन पर क्लिक करना है। पे के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इजी तरीके से yatra एप्लीकेशन से ट्रेन टिकट को बुक कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से पेमेंट को पेड करने के बाद गाइस यहाँ पर आप yatra एप्लीकेशन से ट्रेन टिकट को बुक कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी।